दोस्तों, अगर आपने आईटीआई या फिर डिप्लोमा किया हुआ है तो आज मैं आपके लिए job update लेके आया हूँ। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम पंकज, आप देख रहे हैं Pankaj Edutech. चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आपने आईटीआई किया हुआ है या फिर डिप्लोमा किया हुआ है तो आपके लिए बहुत ही अच्छी खुशखबरी है, आपके लिए जॉब है। और ये जॉब दोस्तों प्राइवेट सेक्टर की जॉब है, जो कि सैलरी इसकी उन्नीस हज़ार पाँच सौ है। साथ में पीएफ, कैंटीन, सिक्योरिटी किट्स वगैरह सब कुछ आपको प्रोवाइड होगा। दोस्तों, ये बिल्कुल लीगल जॉब है, आपका जो है एक नॉर्मल इंटरव्यू होगा और नॉर्मल एक exam होगा। तो मैं सब कुछ डिटेल बताऊंगा, आप वीडियो बिल्कुल बने रहना शुरू से लेकर अंत तक। वीडियो बहुत छोटा है और बिल्कुल लीगल और बिल्कुल वैलिड इन्फॉर्मेशन आपको मैं देने वाला हूँ। तो दोस्तों, अगर अभी तक आप मेरे चैनल पर नए हैं तो यार सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, हम आपके लिए यही वीडियो बनाकर लाते रहते हैं। देखो, सबसे पहले क्या है कि डिप्लोमा और आईटीआई होना ज़रूरी है। ये प्लेसमेंट की बात हम कर रहे हैं। और 2021 इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें दोस्तों तो लास्ट डेट टू अप्लाई पंद्रह पाँच दो हज़ार इक्कीस, पंद्रह पंद्रह पाँच दो हज़ार इक्कीस मतलब पंद्रह मई को है, ठीक है। मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है सब कुछ इसका डिटेल। तो पंद्रह मई को जो है इसका जो है लास्ट डेट है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें दोस्तों तो बिल्कुल एप्लीकेशन एप्लीकेशन फ़ी बिल्कुल कुछ नहीं है, जीरो फ़ी है। दोस्तों, इसका लिंक मैं नीचे दे दूँगा, वहाँ पे गूगल फॉर्म है, उसको क्लिक कर करोगे आप तो क्लिक करने के बाद जो है आप वहाँ से आराम से फॉर्म को फिल कर सकते हो। मैं वहाँ पे दिखा भी दूंगा आपको कैसे कैसे फॉर्म को फिल करना है। अब बात करते हैं दोस्तों पोस्ट डिटेल की। नेक्स्ट कि वैकेंसी कौन कौन सी है, पोजीशन क्या है। तो दोस्तों वैकेंसी है टेक्नीशियन और अदर पोस्ट है, ठीक है, technician other post. Total number of the vacancy की बात करें दोस्तों तो हंड्रेड है, टोटल हंड्रेड वैकेंसी है। अब बात करें दोस्तों total eligibility criteria, eligibility criteria क्या है तो दोस्तों वहाँ पे एज की बात करें तो एज मिनिमम आपका अट्ठारह साल होना चाहिए और मैक्सिमम एज आपकी होनी चाहिए पैंतीस साल, minimum and maximum, only male candidates. तो दोस्तों अगर आप मेल कैंडिडेट हो तो आपके लिए जो है वैकेंसी है, फीमेल के लिए वैकेंसी नहीं है। मैं अगली वीडियो में फीमेल के लिए बना दूंगा कि उनके लिए वैकेंसी कौन कौन सी होगी। अब बात करें दोस्तों एजुकेशन की, तो एजुकेशन की बात करें तो tenth pass with forty five percent marks, minimum tenth pass होना चाहिए, साथ में फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स होने चाहिए। साथ में डिप्लोमा या फिर आईटीआई, एनसीवीटी या फिर एससीबीसी बीटी पास्ट विथ पचास परसेंट मार्क्स। आपके पास डिप्लोमा या फिर आईटीआई होनी चाहिए पचास परसेंट मार्क्स के साथ मिनिमम। और यहाँ बात करें दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ पासिंग ईयर्स 2014 से लेकर के 2020 तक के 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ये सभी जो है अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों सैलरी की, सैलरी कितनी मिलेगी तो यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों सैलरी और फैसिलिटी उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपये इन हैंड मिलेगी पर मंथ, आप देख सकते हैं। और ओटी की बात करें तो एक सौ दो रुपये प्रति घंटे, कैंटीन रूम्स और सेफ्टी किट, साथ में PF. Salary increased year by year. दोस्तों आपकी सैलरी जो है ईयर बाय ईयर अगर आप ज्वाइन करते हो तो आपकी salary year by year increased होगी। अब बात दोस्तों सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है इसका, तो सिलेक्शन प्रोसीजर है दोस्तों यहाँ पर selection procedure, selected candidate will be contact for written test and personal interview. अगर आप सिलेक्ट होते हो तो आपको जो है आपकी मेरिट, आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के हिसाब से अगर आप सिलेक्ट होते हो तो आपको इंटरव्यू और रिटन टेस्ट के लिए कॉल किया जाएगा। दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ गूगल फॉर्म कि आपको गूगल फॉर्म कैसे फिल करना है, कैसे आपको ओपन करना है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर ये गूगल फॉर्म फॉर्म ओपन हो चुका है। ये मैंने जो है लिंक के थ्रू ओपन किया है, आपको मैं अपने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर diploma and ITI campus placement 2021 registration form, tenth pass with forty five percent marks, diploma ITI NCVT SCVT pass with fifty percent marks, जो हमने अभी आपको बताया था सब कुछ यहाँ पे डिटेल दिया हुआ है। पासिंग ईयर की बात करें चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस appear. Selected candidate will be contact for written test and personal interview. Note, company shall be contact selected candidate for joining process. Required, क्या क्या रिक्वायर्ड है दोस्तों? सबसे पहले आपको नेम फिल करना है। यहाँ पर आपको आप अपना नेम फिल करोगे। इसके बाद जेंडर, आपके यहाँ पे आपको जेंडर चूज करना है, आप मेल हो या फिर फीमेल हो। इसके नीचे आओगे दोस्तों आपको यहाँ पे स्टेट चूज करना है, आप कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं। इसके बाद आपको ईमेल आईडी आपको चूज करनी है, कोई एक ईमेल आईडी आपको बना लेना है अगर आपके पास नहीं है तो। इसके बाद आपको कॉन्टैक्ट नंबर, फ़ोन नंबर आपको यहाँ पर एंटर करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन देखना है, एजुकेशन आपकी क्या है, आईटीआई है या फिर डिप्लोमा है, इसमें से कोई आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आप ब्रांच की बात करते हैं, ट्रेड या फिर ब्रांच आपकी कौन सी है। आप यहाँ पे मैकेनिकल, फीटर, ऑटोमोबाइल कुछ भी जो आपकी ब्रांच है यहाँ पे आपको लिख देना है। अब बात करें दोस्तों सी जी पी ए परसेंटेज, आपकी परसेंटेज कितनी है या फिर सी जी पी ए है, तो आपको यहाँ पर परसेंटेज अपना एंटर कर देना है, फिल कर देना है। इसके बाद नीचे आओगे आप तो यहाँ पे how can we contact you, तो कंपनी आपको कैसे कांटेक्ट करेगी, ईमेल के द्वारा या फिर फ़ोन के द्वारा। तो आप यहाँ पे क्लिक कर देना, आप यहाँ पे टिक कर देना किसी एक पर। अगर आप मोबाइल नंबर देते हो तो कांटेक्ट कर लेगी मोबाइल नंबर से, अगर आप ईमेल आईडी दे देते हो तो आपको ईमेल आईडी के थ्रू कांटेक्ट कर लेगी कंपनी। इसके बाद थोड़ा नीचे आओगे तो why you want to work with us, आप मेरे साथ मेरी कंपनी क्यों ज्वाइन करना चाहते हो, तो एक रीज़न देना, वैलिड रीज़न, ठीक है। इसके बाद नीचे आओगे any experience of other telecom, अगर आपका आपका जो है पहले से एक्सपीरियंस है किसी टेलीकॉम कंपनी में तो आप यहाँ पे एस कर दोगे, अदरवाइज आप यहाँ पे नो कर दोगे। तो अगर है तो एस और नहीं है तो नो।
फिर दोस्तों आपको यहाँ पे सबमिट रेड वाले पे दिख रहा है, सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक जैसे आप करेंगे तो यह फॉर्म सबमिट हो जाएगा। I think दोस्तों वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। इस तरह से नोटिफिकेशन पाने के लिए आप मेरे चैनल Pankaj Edutech को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं। फिर मिलते हैं दोस्तों किसी अगले वीडियो में। नमस्कार।